नमस्कार, मेरा नाम है रवि, आपका स्वागत करता हूं arthvardhan चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं SBI Magnum mid cap fund के बारे में, जिसकी हम launch date, asset allocaion, fund type, fund performance, top holdings, investment options, expense ratio और क्या ये फंड आपके लिए सूटेबल है कि नहीं, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। ये फंड लॉन्च हुआ था 29 मार्च 2005 को। इस फंड का साइज़ है 5,929 करोड़। ये एक एक्टिव फंड है और इसकी अगर एग्जिट लोड की बात करें तो जैसे रेगुलर इक्विटी फंड में एग्जिट लोड 1% होता है, उसी तरह सेम इसमें भी 1% का एग्जिट लोड है। इस फंड के रेशियोज़ के बारे में बात करें तो इसका एक्सपेंस रेशियो है 1.1%, जो कि नॉर्मल इक्विटी फंड से थोड़ा सा ज़्यादा है। टर्नओवर है 30%। अगर हम बाकी फंड्स को कंपेयर करें तो इसका टर्नओवर मिड कैप फंड की कैटेगरी होने के बावजूद भी बहुत ही कम है। इसका अल्फा है 2.71, जो कि बहुत अच्छा है, और स्टैंडर्ड डिविएशन है 26.71%, जो कि नॉर्मल है। इसकी asset allocaion की बात करें तो जैसे कि ये मिड कैप फंड है, उसके अकॉर्डिंग मिड कैप कैटेगरी में इसमें 79% का एलोकेशन किया हुआ है। स्मॉल कैप में 10% और लार्ज कैप में 11% का asset allocaion इस फंड में किया हुआ है। ये एक ओपन एंडेड फंड है, मतलब आप इसमें जब चाहे तब अपना पैसा लगा सकते हो और जब चाहे तब अपना पैसे को निकाल सकते हो, लेकिन आपको पैसे रिडीम करने के टाइम पे एग्जिट लोड का ध्यान देना चाहिए। अगर इस फंड के परफॉर्मेंस की बात करें तो इस फंड ने एक साल में 65.771%, तीन साल में 18.49%, पाँच साल में 13.44%, सात साल में 16.85% और ये फंड जब से लॉन्च हुआ है तब से कंसिस्टेंटली 19.82% का रिटर्न दे रहा है। अगर इसमें इन्वेस्टमेंट के तौर पे बात करें तो अगर इस फंड में आपने 1 लाख रुपए लमसम के तौर पे इन्वेस्टमेंट किया होता तो आज उसका वैल्यू होता 1.66 लाख। तीन साल पहले अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया होता तो उसका वैल्यू होता 1.66 लाख। पाँच साल पहले अगर इन्वेस्टमेंट किया होता तो उसका वैल्यू होता 1.88 लाख। जबकि सात साल पहले अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया होता 1 लाख रुपए तो आज उसका वैल्यू होता 2.98 लैक्स। अगर हम इस फंड के एसआईपी के तौर पे बात करें तो अगर आपने एक साल पहले 10,000 रुपीज़ की पर मंथ की एसआईपी स्टार्ट करी होती तो उसका इन्वेस्टमेंट वैल्यू होता 1.2 लाख, जबकि उसका रिटर्न होता 1.56 लाख। तीन साल पहले अगर आपने एसआईपी स्टार्ट करी होती तो इन्वेस्टेड अमाउंट होता 3.6 लाख और आपका रिटर्न होता 5.97 लाख। पाँच साल पहले अगर आपने एसआईपी स्टार्ट करी होती तो इन्वेस्टेड अमाउंट होता 6 लाख जबकि रिटर्न होता 10.06 लाख। सात साल पहले एसआईपी स्टार्ट करी होती तो इन्वेस्टेड अमाउंट होता 8.4 लाख जबकि रिटर्न होता 15.57 लाख।
इस फंड के सेक्टर होल्डिंग की बात करें तो कंस्ट्रक्शन सेक्टर में 16.19%, ऑटोमोबाइल सेक्टर में 12.09%, इंजीनियरिंग सेक्टर में 11.92%, फाइनेंशियल सेक्टर में 9.98%, कंज्यूमर ड्यूरेबल में 8.35% और हेल्थ केयर सेक्टर में 8.35% का एलोकेशन किया हुआ है। जैसे आप सेक्टर होल्डिंग को देख सकते हो, इसमें किसी भी सेक्टर को बहुत ज़्यादा वेटेज नहीं दिया हुआ है, जो कि बहुत अच्छी बात है। इस फंड में कौन से स्टॉक में मेजर होल्डिंग है वो मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए मैंने टॉप टेन स्टॉक्स को यहाँ पे शामिल किया है। इस वीडियो को आप पोस्ट करके स्टॉक एलोकेशन को आप नोट कर सकते हो। शीला फॉर्म में 5.88%, गोदरेज प्रॉपर्टी में 4.32%, पेज इंडस्ट्री में 4.25%, कार्बोरेंडम यूनिवर्सल में 4.01%, जेके सीमेंट में 3.92, गुजरात स्टेट पेट्रोनेट में 3.6, ट्यूब इन्वेस्टमेंट्स ऑफ इंडिया में 3.28, द रामको सीमेंट्स में 3.19 और चोलामंडलम में 2.81% का यहाँ पे सेक्टर होल्डिंग हम देख सकते हैं। अगर आपको इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करना है तो मिनिमम 500 से आप अपनी एसआईपी स्टार्ट कर सकते हो। जो अगर आपको लमसम इन्वेस्टमेंट करना है तो मिनिमम फाइव थाउजेंड रुपीज़ से आप इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो। इस फंड के मैनेजर है सोहिनी अंदानी, जिनको 11 साल से भी ज़्यादा का एक्सपीरियंस है। SBI mutualfund को ज्वाइन करने से पहले A S K Raymond James and associate private limited, L K P shares and security limited, Advani share brokers private limited, CRISIL और K R Choksey shares and securities private limited के साथ में काम कर चुकी है। अगर इनके एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो इन्होंने अपना बीकॉम मुंबई यूनिवर्सिटी से कंप्लीट किया है और साथ में इन्होंने सीए भी कंप्लीट किया हुआ है। अब मेरा क्या मानना है इस फंड के बारे में वो मैं आपको बताता हूँ। अगर आप यंग हो और रिस्क टेकर हो और अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना है तो आप इस फंड में अपनी पोजीशन बना सकते हो। लेकिन अगर आप रिटायर्ड पर्सन हो या फिर आप मिडिल एज में हो और अगर आपको शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना है तो इस फंड से आपको दूर रहना चाहिए। ये वीडियो आपको कैसा लगा ये आप हमको कमेंट करके बता सकते हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा नहीं लगा तो आप हमको कमेंट करके बता सकते हो कि इस वीडियो का कौन सा पार्ट आपको अच्छा नहीं लगा। Thank you.